नमस्कार दोस्तों, आज हम सुनेंगे नवरात्रि के चौथे दिन की कथा। इसमें हम Mata Kushmanda की कथा सुनेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। नवरात्रि के चौथे दिन को माता कुष्मांडा का दिन माना जाता है। माता कुष्मांडा को नवरात्रि के चौथे दिन वंदन किया जाता है, जो नवदुर्गा के नौ रूपों में से एक हैं। माता कुष्मांडा के आठ भुजाएं होती हैं। उनका चारों ओर से विकसित एक मंडल होता है और उनकी एक भुजा में कंठ का पात्र होता है।
Mata Kushmanda को सिर में सुख की भावना होती है, जो उनके भक्तों को भविष्य में सुख और शांति की प्राप्ति के लिए आशीर्वाद प्रदान करती है। माना जाता है कि Mata Kushmanda ने संसार की रचना की थी। कहा जाता है कि जब सृष्टि की रचना नहीं हुई थी, माता ने सृष्टि की रचना की थी। Mata Kushmanda के पास इतनी शक्ति है
कि वह सूर्य की असहनीय शक्ति को भी सहन कर सकती है। यही एक मातृदेवी है जो सूर्यमंडल के भीतर निवास करती है। इन देवी के पूजा करने से मनुष्य अपने सभी पापों से मुक्त हो सकता है। माँ कुष्मांडा का वहाँ सिंह है। कहा जाता है जब दैत्यों का आतंक बहुत बढ़ गया था तब कुष्मांडा माता ने दैत्यों का विनाश किया था। कुष्मांडा माँ की पूजा करते समय कूष्मांडे नमः का जप करें।
इस प्रकार Mata Kushmanda के चौथे दिन को नवरात्रि के उत्सव में महत्वपूर्ण रूप से मनाया जाता है और उनका वंदन किया जाता है। इसी प्रकार की भक्ति कथा कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल Bhakti Katha Kahania को सब्सक्राइब करें।